हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आज हम चैप्टर नंबर 11 का लेक्चर नंबर 3 कवर कर रहे हैं और आपकी है Class 8th, ये आप भी जानते हैं। हम इसमें कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस का मॉडरेट फेज पढ़ेंगे जो कि पेज नंबर 69 पर आपको मिलेगा। The moderate phase, the Congress was dominant dominated by moderate leader during its first 20 year. पहले 20 सालों में कांग्रेस में डोमिनेशन था, मतलब सबसे ज़्यादा हावी थे मॉडरेट लीडर्स, जैसे कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी, दिनशॉ बादशाह, फिरोज शाह मेहता एंड गोपाल कृष्ण गोखले। ये कुछ इंपॉर्टेंट मॉडरेट लीडर्स थे। They were moderate in their objectives, ये मॉडरेट थे अपने ऑब्जेक्टिव्स में और अपने मेथड्स में। They believed in constitutional method, ये बिलीव करते थे constitutional method and method of persuasion. They regularly sent petition, ये लगातार पिटीशन और रिसोल्यूशन सेंड करते थे गवर्नमेंट के पास, जिसमें ये कहते थे कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन रखिए, एक्सपेंशन ऑफ वेलफेयर प्रोग्राम्स को करिए, प्रमोशन कीजिए एजुकेशन का, recruitment of Indians to high post in the administration, administration में इंडियंस का रिक्रूटमेंट कीजिए जो हाई पोस्ट हैं उसमें, more power for legislative council, legislative council को ज़्यादा पावर दीजिए, and more Indian members in this council, और ज़्यादा से ज़्यादा इंडियन मेंबर्स होने चाहिए, ठीक है ना। Holding the civil services examination in India, not just only in England. Civil service exams को इंडिया में भी करवाइए, सिर्फ इंग्लैंड में ही मत करवाइए। Change in the economic policies of the government, change कीजिए गवर्नमेंट की इकोनॉमिक पॉलिसीज जिससे कि इंडियन इंडस्ट्रीज को बेनिफिट हो सके। A cut in military expenditure, military का जो एक्सपेंडिचर उसमें थोड़ा सा मतलब कम कीजिए, इतना बड़ा है मिलिट्री एक्सपेंडिचर हम इंडियंस को भरना पड़ रहा है। Stopping the drain of India wealth to Britain, मतलब जो भारत का खजाना वो ब्रिटेन भेजना बंद कीजिए, ये मांगे वो रखते थे, ठीक है ना। British attitude towards the Congress, British Britishers का एटीट्यूड क्या था कांग्रेस को लेकर। In the beginning the British established a cordial relation with the Congress, starting में कॉर्डियल रिलेशन बनाया कांग्रेस के साथ ब्रिटिशर्स ने। Some British official even attend attended Congress session and actively participate in the discussion. कुछ ब्रिटिश रूलर उस टाइम पर क्या थे, जो कुछ ब्रिटिश ऑफिशियल थे वो अटेंड करते थे कांग्रेस का सेशन और पार्टिसिपेट करते थे डिस्कशंस में actively. However soon the British turn hostile towards it, British धीरे धीरे एकदम बदल गए। They began to openly criticise the Congress, उन्होंने कांग्रेस को ओपनली क्रिटिसाइज करना शुरू कर दिया। They realised that instead of becoming a mean to contain the anger of masses, the Congress was becoming the focus of Indian nationalism. मतलब उन्हें ये चीज समझ में आ गई थी कि बहुत जल्द इंडिया का जो नेशनलिज्म है, इंडियन की जो नेशनलिज्म है, उसका फोकस कांग्रेस बन जाएगा, ठीक है ना, समझ रहे हो ना बात, ये समझिए। कांग्रेस का जो मेन फोकस था वो ये हो गया इंडियन नेशनलिज्म का। उन्होंने ये काम नहीं किया कि भाई ब्रिटिशर्स को थोड़ी सहूलियत दिया जाए, उन्होंने कहा ना भारत एक होना चाहिए, भारत में नेशनलिज्म होनी चाहिए, ये आया।
अब आता है रेडिकल फेज। मॉडरेट फेज के बाद आया radical phase. The attitude of many Congress leaders changed when they saw the ignorant attitude of British. जो कांग्रेस के बहुत सारे लीडर थे, इनका एटीट्यूड बदल गया जब इन्होंने इग्नोरेंट एटीट्यूड देखा ब्रिटिशर्स का। The new group of leader were called radical nationalist और सिंपली एज रेडिकल्स। जो नया ग्रुप था लीडर्स का, उसको नाम दिया गया रेडिकल नेशनलिस्ट या सिंपली का रेडिकल्स। दे वर लीड बाय, इसमें थे लाल बाल पाल। क्या कहानी है लाल बाल पाल की? लाल मतलब लाला लाजपत राय, बाल मतलब गाल, बाल गंगाधर तिलक एंड पाल मतलब बिपिन चंद्र पाल, जिनको लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता है। These leader felt that the present way of the Congress were ineffective. जो आज के टाइम का कांग्रेस का वे है वो बिल्कुल इनएफेक्टिव है, ये काम नहीं कर रहा है। They were in favour of more radical objective and methods. ये फेवर में थे कि ज्यादा से ज्यादा रेडिकल ऑब्जेक्टिव और ज्यादा से ज्यादा रेडिकल मेथड्स को लाया जाए। They called for strong political action. ये चाहते थे कि स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल एक्शन हो और इन्होंने किए भी, जैसे कि स्ट्राइक्स, बॉयकॉट्स, ब्रिटिश इंस्टीट्यूशंस का और ब्रिटिश गुड्स का बॉयकॉट कर दो, mass demonstration to spread awakening among the people to achieve political reform. ठीक है ना, इससे क्या होगा कि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पॉलिटिकल रिफॉर्म के बारे में बात पहुंचेगी। Bal Gangadhar Tilak called the attainment of Swaraj. Bal Gangadhar Tilak ने कहा, अटेनमेंट किया किसका? स्वराज का। उन्होंने कहा कि स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है, मैं लेकर रहूंगा, मतलब आजादी, पूर्ण आजादी। तो ये उन्होंने नारा दिया। अब आया पार्टीशन ऑफ बंगाल 1905 में। Since Bengal province were politically most active, the British decided to divide it into two parts. जो बंगाल प्रोविनेंस था उस टाइम पर वो बहुत ज्यादा एक्टिव था, तो ब्रिटिशर्स ने सोचा क्यों ना इसको दो हिस्से में बांट दो। नाइन, नाइनटीन जुलाई 1905, 19 जुलाई 1905, the viceroy Lord Curzon, Lord Curzon ने इश्यू किया एक ऑर्डर कि बंगाल प्रोविनेंस को बांट दो। ठीक है ना, क्या हुआ था बंगाल पहले बंगाल पूरा एक था, आज के टाइम पे क्या हुआ, वेस्ट बंगाल, बिहार, झारखंड, ओडिशा एंड बांग्लादेश, ये हिस्सों में बांट दिया गया into two parts, East Bengal, Bangladesh, in which the majority of the population was Muslim, was separated from the rest of Bengal which had a high percentage of Hindu. क्या हुआ, बंगाल है एक, ठीक है ना, दो हिस्सों में इसको बांट दिया। एक हिस्सा था वेस्ट बंगाल, बिहार, झारखंड, उड़ीसा और बांग्लादेश उस टाइम पूरे हुआ करते थे। इन्होंने क्या किया उस टाइम पे ईस्ट बंगाल में, यानी कि ईस्ट बांग्लादेश जो आपने सुना होगा, वैसे ही ईस्ट बंगाल में मुस्लिम ज्यादा रहते थे। आज के टाइम का ईस्ट बंगाल यानी कि आज के टाइम का बांग्लादेश, इन्होंने कहा इसको अलग कर दो।
मुस्लिम्स अलग, हिंदूज अलग, तो इनकी यूनिटी ही खत्म हो जाएगी, ये आपस में लड़ते रहेंगे तो हमारे लिए ये परेशानी का सबब नहीं बनेंगे। तो इन्होंने पूरे बंगाल से मुस्लिम्स को अलग कर दिया जहां पर हाई परसेंटेज ऑफ हिंदू रहते थे। The reason given for partition that since Bengal was too big, जो पार्टी, पार्टीशन का रीजन था वो ये दिया गया कि बंगाल बहुत ज़्यादा, जो पार्टीशन का रीजन है वो ये दिया गया कि बंगाल बहुत ज़्यादा बड़ा है, इसके लिए हम इसको बांट रहे हैं। ठीक है ना मेरे प्यारे बच्चों। चलिए अब आगे देखते हैं। It was important, it was important to divide it so that it could be administrative efficiently. तो इसके लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि इसको डिवाइड कर दिया जाए जिससे कि एडमिनिस्ट्रेशन, एडमिनिस्ट्रेशन का जो काम है वो इफेक्ट, एफिशिएंटली काम हो सके। However the true reason, however the true reason behind the partition was different. The national movement in Bengal was very strong. सच्चाई ये थी कि जो पार्टीशन करने का असली रीजन कुछ और था, वो ये था कि जो नेशनल मूवमेंट था बंगाल में वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था। The partition was a deliberate attempt to weaken it by sowing seeds of disunity between Hindus and Muslims. अब इस पार्टीशन को शुरू किया गया कि भाई इनको कमजोर करना है तो ऐसे करना है, इनकी यूनिटी को खत्म कर दो, हिंदू और मुस्लिम में इनको बांट दो, ये हमेशा से रहा है, ठीक है ना। The decision of partition was widely criticised and almost all section of society rose up in opposition. ये जो पार्टीशन का डिसीजन था इसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया और इंडिया में मतलब हर एक सेक्शन के लोग ऑपोजिशन में आ गए ब्रिटिशर्स के। Demonstration and public meetings were held throughout Bengal. Bengal के थ्रू बहुत सारे धरना प्रदर्शन होने लगे, मीटिंग्स होने लगी। People all communities tied sacred thread on each other's waist to express their solidarity and oneness. लोगों ने रक्षा सूत्र बांधना शुरू कर दिया, जैसे राखी बांधी जाती वैसे ही एक दूसरे कम्युनिटीज के हर किसी के हाथों पर ये बांधना शुरू कर दिया, जिससे ये दिखाई जा सके कि हम एक हैं और हमारी एकता देखिए। The day partition took effect, जो डे था पार्टीशन का इफेक्ट में आने का वो था 16 अक्टूबर, was observed as a day of mourning. मतलब उस डे को एक शोक सभा की तरह रखा गया, इस दिन शोक दिवस मनाया गया। No business was conducted in the entire province. Bengal के पूरे प्रोविनेंस में कोई भी बिजनेस नहीं हुआ। जो नेशनल मूवमेंट था, इंस्टेड ऑफ वीकनिंग की नेशनल मूवमेंट कमजोर हो जाएगा, इसके मतलब इसका ये हुआ कि नेशनल मूवमेंट थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग और हो गया अच्छा खासा, क्योंकि लोग ऑर्गेनाइज हो गए, रेडिकल हो गए, मास बेस्ड हो गए। इन्होंने ये सोचा था कि ये जो नेशनल मूवमेंट है ये वीक हो जाएगा, लेकिन वीक नहीं हुआ, लोग और ज़्यादा ऑर्गेनाइज हो गए और ये नेशनल मूवमेंट और ज़्यादा मजबूत हो गया। तो मेरे प्यारे बच्चों, मुझे आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। नेक्स्ट लेक्चर में आपको और चीज़ें कवर अप करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।